नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है मनीष भारती और आप देख रहे हैं Sanskriti IAS यूट्यूब चैनल। दोस्तों, आज के करंट अफेयर एनालिसिस में हम बात करने वाले हैं हीट वेव की, कि हीट वेव क्या है और यह भारत में इसका प्रभाव क्या पड़ेगा, क्यों अभी हम इसकी बात कर रहे हैं। यदि आप ध्यान दे रहे होंगे तो फरवरी का आज जो है आखिरी दिन है। फरवरी में ही आप देख रहे होंगे टेम्परेचर काफ़ी ज़्यादा बढ़ गया है। इस बात से आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि यदि फरवरी में गर्मी का यह आलम है तो मार्च, जून, जुलाई तक जाते जाते क्या परिस्थिति हो सकता है। यहाँ पर वैज्ञानिक जो है काफ़ी खतरनाक भविष्यवाणी करते हुए नजर आ रहे हैं। वैज्ञानिक कह रहे हैं कि भारत में, ये भारत की बात मैं कह रहा हूँ, मार्च के पहले पंद्रह दिन में ही, जो पहला पंद्रह दिन है यहीं पे टेम्परेचर काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाएगा। इतना ज़्यादा टेम्परेचर हो सकता है कि इससे बिजली की मांग में बहुत ज़्यादा वृद्धि हो जाएगी और बहुत तरह की परेशानी हमारे लिए उत्पन्न होने वाला है भारत के लिए, खास करके उत्तरी भाग के लिए। तो इन सब चीज़ों पर हम ज़रा डिटेल से चर्चा करेंगे कि ऐसी बातें क्यों कही जा रही है। यदि आपको ध्यान हो तो पिछले साल जो है यूरोप में हीट वेव आया था, यानी कि जो एरिया पड़ता है बेल्जियम का, फ्रांस का, ब्रिटेन का, जर्मनी, स्पेन का, यहाँ पर नॉर्मल टेम्परेचर जो होना चाहिए था वह 16 से 20 डिग्री के आसपास होना चाहिए था, लेकिन यह टेम्परेचर हीट वेव के वजह से यूरोप का पहुंच गया था 40 डिग्री टेम्परेचर तक पहुंच गया था, इससे प्लस आगे निकल गया था। ठीक है, अब यहां पर इस स्थिति के वजह से नेशनल इमरजेंसी तक लगाना पड़ा था। लोगों को घरों में रहने की सलाह दी गई थी, अपने स्वास्थ्य की देखरेख करने की सलाह दी गई थी और स्थिति बहुत भयावह हो गया था। यहाँ तक कि यूरोप के कुछ वैज्ञानिक, वहाँ के लोग, आम लोग ये चर्चा करने लग गए थे कि क्या यह दुनिया अब समाप्ति की ओर बढ़ चुकी है। तो इन सब चीज़ों को हम देखेंगे और खतरा बढ़ता जा रहा है कि इस बार भारत में ये देखने को मिल सकता है। पिछले साल भी अगर आपका ध्यान हो तो भारत में टेम्परेचर काफ़ी ज़्यादा बढ़ गया था, लगभग कई जगहों पर 50 डिग्री सेल्सियस के आसपास टेम्परेचर चला गया था। दिल्ली का ही टेम्परेचर जो था वह लगभग 46 पर पहुंच गया था पिछले साल का, अगर आपका आपको ध्यान हो तो। इस स्थिति में यदि इस बार और ये मामला बढ़ जाता है, और जैसा कि आप जानते हैं कि इस बार 2023 का ईयर जो वैज्ञानिक कह रहे हैं वह कह रहे हैं कि अल नीनो का ईयर हो सकता है। अब यहाँ मसला है, इस पर हम बाद में चर्चा करेंगे, इस पे बाद में अल नीनो पर आपको हम डिटेल से बता देंगे कि अल नीनो क्या होता है। हालांकि आपको मैंने बताया है एक पिछले वीडियो में अल नीनो को, तो उसे आपको देखना होगा, थोड़ा सा चर्चा हम यहाँ भी कर देंगे। तो यदि 2023 में 50% संभावना बताई जा रही है, प्रोबेबिलिटी है कि 2023 अल नीनो का ईयर हो सकता है, और ऊपर से वैज्ञानिक कह रहे हैं कि टेम्परेचर बढ़ेगा तो इसका प्रभाव अलग से पड़ेगा, तो क्या होगा भारत की स्थिति, कैसे संभलेगी यहाँ की जो व्यवस्थाएं हैं, उसको देखना हमारे लिए बहुत जरूरी हो जाएगा। मानसून पर इसका क्या प्रभाव होगा यह भी हम देखेंगे। सुर्खियों में क्यों है इसे समझ लीजिए। क्या हुआ है कि भारतीय मौसम विभाग यानी कि आईएमडी द्वारा कहा गया है कि अभी जो महीना फरवरी का बीता है इसके बाद ही, जैसा कि मैंने कहा आपको कि मार्च के शुरुआती पंद्रह दिन में ही स्थिति बहुत खराब होने वाली है। तो मार्च अप्रैल दो हज़ार तेईस में तापमान जो है औसत तापमान से, ध्यान रखना है यहाँ बातें सिर्फ टेम्परेचर की नहीं की जा रही है, औसत तापमान की बात की जा रही है, तो एवरेज टेम्परेचर से 3 से 5 डिग्री सेल्सियस अधिक रह सकती है। औसत तापमान का मतलब हुआ कि मान लीजिए किसी दिन टेम्परेचर जो है 26 डिग्री सेल्सियस रहा, अगले दिन 28 रह गया, किसी दिन हो सकता है 35 डिग्री सेल्सियस रहा, फिर वहाँ हो सकता है कि ये 40 डिग्री सेल्सियस रहा। तो इसका योग करके जितने दिन है डिवाइड करके जो एवरेज निकलेगा, मान लीजिए एवरेज निकला है 35 डिग्री सेल्सियस औसत तापमान। अब इस औसत तापमान में 3 से 5 डिग्री सेल्सियस तक का इजाफा हो सकता है, यानी कि अगर 5 डिग्री सेल्सियस तापमान बढ़ जाता है तो ये 40 डिग्री सेल्सियस हो, और औसत तापमान यदि 40 डिग्री है तो मान लीजिए 5 और जोड़ दीजिए इसमें, तो ये 45 डिग्री, और 45 है जहां का औसत तापमान इस जगह का, वहां 5 जोड़ दीजिए तो 50 डिग्री सेल्सियस। अब समझ सकते हैं कि स्थिति कितनी भयावह होने वाली है। अगर लगातार इस तरह से हीट वेव बढ़ता जाएगा तो फिर किस तरह की समस्याएं हमारे लिए होने वाली है। यह जो मैप आप देख रहे हैं यह भारत और पाकिस्तान दोनों का मैप है, ठीक है, यह फिजिकल मैप है, इसे एक बार समझ लीजिए। यह मैप जो दिखा रहा हूं मैं यह 2019 ईस्वी के हिसाब से तैयार किया गया है। इस मैप को देखिए और आप देख पाएंगे कि भारत के उत्तरी भाग में जो पहाड़ी एरिया है वहाँ भी, मैदानी एरिया है वहाँ भी, और कुछ तटीय भाग में भी आप देखेंगे कि टेम्परेचर कितना गया है ज़्यादा। मैं कुछ शहरों के नाम लेकर के टेम्परेचर आपको बताता हूं। जैसे कि आप देखिए जयपुर, जयपुर का जो है राजस्थान की राजधानी है, 47 डिग्री सेल्सियस पहुंचा हुआ है। दिल्ली की बात करेंगे, देश की राजधानी 48 डिग्री तक सेल्सियस पहुंच चुका था। कानपुर 48 डिग्री, लखनऊ 48 डिग्री, पटना जो है 45 डिग्री पे। मध्य भारत देखें तो भोपाल 46 डिग्री पे है, नागपुर है 45 डिग्री। आप दक्षिणी भाग में चलें तो लगभग लगभग यहाँ पर 40 डिग्री के आसपास हैदराबाद 39 डिग्री पे है। यहाँ पर आप लुधियाना को 48 डिग्री पे देखेंगे। पाकिस्तान के तरफ आप बढ़े यहाँ पर तो जकोबाबाद में आपको 50 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर क्रॉस कर गई है। तो आप समझिए कितनी भयावह स्थिति है। यहाँ पर अहमदाबाद जो है 46 डिग्री टेम्परेचर है। तो ये सारे स्थिति जो दिख रहे हैं आपको, यह एक अलार्म है, खतरे की घंटी है मौसम के लिए, भारत के लिए, भारतीय कृषि के लिए, भारतीय मानसून के लिए, भारतीय जनजीवन के लिए कि कितना इन सब चीज़ों से हम लोग प्रभावित होने वाले हैं। अब हम समझ लेते हैं कि जब हम हीट वेव्स की चर्चा करते हैं तो यह होता क्या है। अच्छा, हीट वेव्स को हिंदी में आप क्या कहेंगे? अगर हिंदी में आप ट्रांसलेट इसे कर दें तो इसे कह रहे, कहेंगे ग्रीष्म लहर। तो दोनों ही टर्म आप याद रखिए। हालांकि हीट वेव ही पॉपुलर है तो आप इसे देवनागरी भाषा में भी ऐसे लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन आप चाहें तो इसे ग्रीष्म लहर कह सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ समझ लीजिए कि हीट वेव्स होता क्या है, इस पर जरा बात करना जरूरी हो जाता है। देखिए, उच्च तापमान की वह स्थिति, यानी कि पहली चीज तो हो गया कि टेम्परेचर जो होगा वह काफ़ी अधिक हो जाएगा, ठीक है। लेकिन इसके साथ कुछ और टर्म एंड कंडीशंस नहीं है, उसको देखते हैं। तो उच्च तापमान होगा और तापमान क्या होगा, सामान्य से अधिक होगा। जहां पर जैसा कि मैंने बताया कि जहां का एवरेज तापमान जो है 45 डिग्री सेल्सियस है तो 5 और उसमें ऐड कर दीजिए तो 50 हो गया। तो एवरेज टेम्परेचर जो है उससे 3 से 5 डिग्री, 5 डिग्री टेम्परेचर ऊपर ही जाता है। जरा इसको समझ लीजिए कि हीट वेव क्रिएट क्यों होता है, क्यों हीट वेव आता है। तो हीट वेव्स के बारे में कहा जा सकता है कि generally the result of trapped air. तो किस तरह से ये ट्रैप्ड एयर का रिजल्ट होता है कि देखिए वायुमंडलीय दबाव जो है ऊपर से बढ़ जाता है। तो जैसा ही वायुमंडलीय दबाव यहाँ बढ़ेगा, हाई प्रेशर क्रिएट होगा, तो वहां पर क्या होगा, वायुमंडल के ऊपरी परत से हवा नीचे की तरफ आएगी। आप देख रहे हैं वायुमंडल के ऊपरी परत से यहाँ दबाव बढ़ रहा है तो हवा नीचे की तरफ आ जाती है, और हवा जब यहाँ नीचे की तरफ सतह के पास आएगी तो रोटेट करेगी यहाँ पर एयर, ठीक है। अब देख रहे हैं ये एयर रोटेट करेगी और एक कप का शेप बना लेती है यहाँ पर। और फिर आप देखेंगे कि यह क्या करेगी, यह एयर यहाँ पर trapped warm ground air in places, इस शेप में जो ग्राउंड का वार्म एयर था उसको ट्रैप्ड कर लेती है। तो यहाँ एक तो टेम्परेचर पहले से ही है और फिर अगर वायुमंडलीय दबाव बढ़ जाता है उससे जो है वायुमंडल के ऊपरी परत की हवा नीचे आती है जो गर्म है, तो यहाँ पर स्थिति और बढ़ती चली जाती है, खराब होती चली जाती है और इस एरिया का टेम्परेचर लगातार बढ़ता चला जाता है। और यह स्थिति मान लेते हैं कि जैसे कि कई दिनों तक हो सकता है, कई जगह तीन दिन तक हो सकता है, पाँच दिन तक हो सकता है या वन वीक भी लग सकता है। अगर ऐसी स्थिति हो जाती है तो फिर कह देते हैं हम कि हीट वेव आ गया है। इसके कुछ और भी प्रावधान हैं, अलग-अलग संस्था अलग-अलग तरह की बातें करती है, तो मैं दो संस्था के बारे में आपको बता देता हूँ। सबसे पहले हम वैश्विक स्तर पर देखते, देख लेते हैं। तो विश्व मौसम विज्ञान संस्थान, या आप नोट कर लीजिए, आपके लिए जरूरी है, विश्व मौसम विज्ञान संगठन, इसने कुछ रूल्स बनाए हैं, इसने कुछ बातें कही हैं, उसके संदर्भ में समझ लेते हैं। ये कह रही है कि किसी जगह पे, किसी भी जगह का जो एवरेज टेम्परेचर है वहां का यदि टेम्परेचर एवरेज टेम्परेचर से ऊपर 5 डिग्री सेल्सियस तक ये बढ़ गया हो, जैसा कि मैंने पहले भी बात कहा था कि किसी भी जगह का, मान लीजिए यहाँ पर एक उदाहरण के लिए आपको बताता हूँ, दिल्ली को ले लेते हैं, ठीक है, हम सब देश की राजधानी में रहते हैं तो दिल्ली को लेते हैं। दिल्ली में जो है एवरेज टेम्परेचर मान लेते हैं 45 डिग्री सेल्सियस है अप्रैल के महीने में, ठीक है। अब इस जगह पर इस एवरेज टेम्परेचर में आप 5 डिग्री सेल्सियस ऐड कर दीजिए तो यह क्या हो जाएगा, 50 डिग्री सेल्सियस हो जाएगा। अगर यह स्थिति बन जाता है तो हम कहेंगे कि हीट वेव आ रहा है। ये कौन कहता है, विश्व मौसम विज्ञान संगठन के द्वारा कहा जा रहा है। और यह स्थिति, यही संगठन कह रही है कि यह स्थिति जो है कम से कम 5 दिन तक रहना चाहिए।
अगर ये दो कंडीशन फुलफिल हो रहा है तो फिर हीट वेव की कंडीशन आ रही है। भारतीय मौसम विज्ञान का भी कुछ कहना है, आईएमडी का। आईएमडी के बारे में यहाँ देख लीजिए। आईएमडी का अपना रूल्स है और आईएमडी क्या करती है, इसको क्षेत्र के हिसाब से बांट देती है। आईएमडी ने कहा कि जो मैदानी क्षेत्र है, मैदानी क्षेत्र में जो औसत टेम्परेचर है मैदानी क्षेत्र का, वह यदि 40 डिग्री सेल्सियस से ऊपर निकल जाता है तो मैदानी क्षेत्र का 40 डिग्री सेल्सियस से ऊपर निकलेगा। जो तटीय क्षेत्र है उसका टेम्परेचर जो है 37 डिग्री से ऊपर निकल जाए यदि तटीय क्षेत्र का, और जो पहाड़ी क्षेत्र है वहां का टेम्परेचर जो है 30 डिग्री सेल्सियस से अधिक हो जाए, तो यह स्थिति अगर आ जाता है तो आईएमडी कहती है कि भारत में हम मान लेंगे कि हीट वेव की स्थिति उत्पन्न हो गई है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं और देखते हैं डिटेल से कि भारत में हीट वेव्स की क्या परिस्थिति हो जाती है। देखिए, भारत में हीट वेव सामान्यतः मार्च जून के बीच में चलती है, परंतु कभी-कभी मौसमी दशाओं के कारण जुलाई तक विस्तारित हो जाती है। तो मार्च और जून के बीच में चलती है और इस बार संभावना है कि हीट वेव आ सकती है। फरवरी खत्म हो रहा है आज, तो कल से मार्च स्टार्ट होगा और जैसा कि वैज्ञानिक कह रहे हैं कि शुरुआती पंद्रह दिन में ही स्थिति बहुत खराब होने वाली है, तो यह संभावना तो यहाँ बन रही है। आमतौर पर हीट वेव भारत के उत्तर और उत्तर पश्चिमी क्षेत्रों में चलती है। उत्तर जैसे दिल्ली हो गया और आपका यूपी हो गया इधर, और उत्तर पश्चिमी जैसे कि गुजरात हो गया, राजस्थान, तो ये एरिया जो है उत्तर पश्चिम का एरिया भारत का, आप देख रहे हैं ये वाला हिस्सा भारत का, इस क्षेत्रों में हीट वेव चलती है। लेकिन इसका विस्तार भी हो जाता है। हाल के वर्षों में क्षेत्रों की संख्या में थोड़ी वृद्धि हुई है। हिमालय के मैदानी इलाकों में, आंध्र प्रदेश के उत्तर के क्षेत्रों में और मध्य भारत में भी अधिक हीट वेव दर्ज की जा रही है। आईएमडी वही बात है जो मैंने कहा, मैदानी क्षेत्रों में 40 डिग्री अगर सेल्सियस हो जाता है या उससे अधिक तापमान होता है, तटीय क्षेत्रों के लिए 37 डिग्री सेल्सियस या उससे अधिक तापमान हो जाता है और पहाड़ी क्षेत्रों में 30 डिग्री सेल्सियस या उससे अधिक तापमान होता है तो आईएमडी हीट वेव घोषित कर देती है उन क्षेत्रों को। आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि हीट वेव के कारण क्या-क्या हो सकते हैं। आप अंदाजा लगाएं कि क्या-क्या कारण हो सकते हैं। कुछ चीज़ों पे तो मैं बात करूंगा ही, आपके समझ में हीट वेव के क्या कारण और हो सकते होंगे इन चीज़ों के अलावा जो मैं डिस्कशन करूंगा उसके अलावा आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिए, उस पर भी हम डिस्कशन कर लेंगे। देखिए, पहली चीज़ें तो आप समझ लीजिए कि क्या हो रहा है कि ग्रीन हाउस गैसेज जो हैं, ग्रीन हाउस गैसेज हमारे वायुमंडल में बढ़ता जा रहा है। पहली चीज़ तो ये हो गई। इसके परिस्थिति से क्या उत्पन्न होगा, ग्लोबल वार्मिंग। ठीक है, ग्लोबल वार्मिंग होगा, क्लाइमेट चेंज होगा।
अलग अलग तरह की परिस्थिति उत्पन्न होगी, कभी बम साइक्लोन आएगा, कभी कहीं बहुत अधिक सर्दी पड़ जाएगी, मतलब जो विषम जलवायु हो जाएगा, यानी कि ठंडी के मौसम में बहुत ठंड हो सकता है, बहुत वर्षा हो सकती है, इतनी वर्षा की बाढ़ ही आ जाए, सुनामी आ जाए, इतनी गर्मी की हीट वेव आ जाए, तो जलवायु जो है वह विषम हो जाएगी। तो इस स्थिति में हम अगर टेम्परेचर को लेते हैं तो टेम्परेचर बहुत बढ़ जाएगी इस चीज, इस चीज़ को देखें तो। अब यहाँ पर देखिए, मानव गतिविधि के कारण, यानी कि हम जो काम कर रहे हैं, हम जैसे कि मान लीजिए कार्बन डाइऑक्साइड का उत्सर्जन कर रहे हैं अपने विभिन्न कामों के जरिए, तो इन सब कामों के जरिए पेड़ की, पेड़ की कटाई कर रहे हैं, इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप करने के लिए आदि आदि वजहों से क्या हो रहा है, जलवायु परिवर्तन हो रहा है, जैसा कि मैंने बताया क्लाइमेट चेंज हो रहा है। दूसरी बात समझ लीजिए, हीट वेव में वृद्धि हो रही है, इसका एक कारण जो शुरुआत में ही मैंने आपसे कहा, अल नीनो की घटनाओं से भी प्रेरित होती है। अब अल नीनो की घटना, जैसा कि मैंने एक पिछले वीडियो में बताया है, यदि आपको समझना है तो आप प्लेलिस्ट में जाइए करंट अफेयर्स वाले में और डिटेल से हमने इस पर चर्चा की है, आप वो समझ लीजिए। हालाँकि मैं कुछ चीज़ें यहाँ बता देता हूँ ताकि आपको समझ में आ जाए। देखिए, अल नीनो की जो घटना होती है वह उष्णकटिबंधीय क्षेत्र में होता है और प्रशांत महासागर का भूमध्य रेखीय जो एरिया होता है वहाँ पर अल नीनो की घटना होती है। यानी कि अगर आपको मैं यहाँ दिखाऊँ, मान लीजिए यहाँ पर कि यह हमारा हो गया पश्चिमी घाट और यह हो गया पूर्वी घाट, ठीक है। यह पेरू वाला हिस्सा है जो आपको यहाँ पेरू मिल जाएगा, यानी कि यहाँ मैं लिख देता हूँ, यह जो लैटिन अमेरिका वाला हिस्सा है यह हो जाएगा। और यहाँ मान लीजिए आप ऑस्ट्रेलिया वाला हिस्सा है, इंडोनेशिया है, ठीक है, इससे पीछे इस जगह इंडिया होगा, इंडियन ओशियन यहाँ पर जाएगा। तो मोटा मोटी आप इसको समझ लीजिए। इस कंडीशन में, अल नीनो की कंडीशन में क्या होगा, मतलब एक तो हो गया सामान्य ईयर, सामान्य ईयर में जो है चीज़ें स्थिर चल रही हैं, मानसून अच्छा है। अल नीनो के ईयर में क्या हो जाएगा कि गर्म जलधारा, यहाँ गर्म जलधारा के वजह से चीज़ें क्रिएट होती है, तो यहाँ से इस पश्चिमी तट से जो है ठंडी जलधारा जो है यहाँ पे पूर्वी तट की तरफ आएगी। तो पूर्वी तट के पास आकर के यहाँ, यहाँ चूंकि लो प्रेशर होता है क्रिएट, ठीक है, और इस तरफ क्या हो जाएगा, हाई प्रेशर क्रिएट हो जाएगा। तो यहाँ से ठंडी जलधारा जो है गर्म जलधारा की तरफ बढ़ेगी, ये यहाँ से वेपराइजेशन होगा, बादल बनेगा और इस एरिया में बारिश होगा। यानी कि लैटिन अमेरिका का जो हिस्सा है वहाँ बारिश होगा, अमेरिका और कनाडा के कुछ क्षेत्रों में भी वहाँ पर भी बारिश होगा। लेकिन यहाँ आप देखिए इंडियन ओशियन था, यहाँ से जो ठंडी जलधारा है वह यहाँ से शिफ्ट हो जाएगी अल नीनो ईयर में। यदि ये शिफ्ट हो जा रही है तो यह एरिया क्या हो जाएगा, यहाँ पर ड्राई कंडीशन क्रिएट होगा, ध्यान देना है इसको, यहाँ पे ड्राई कंडीशन होगा और ड्राई कंडीशन होगा तो यहाँ इंडिया है, इसका क्या परिणाम होगा, तो मानसून यहाँ देर से पहुंचेगी, या संभव है मानसून आए भी ना, या और दूसरा वर्षा कम होगी। तो यह परिस्थिति हो जाता है। डिटेल से अल नीनो को जरूर आप पढ़ लीजिए, क्योंकि अल नीनो बहुत ज़रूरी टॉपिक हो जाता है इस बार के लिए, क्योंकि वैज्ञानिकों का कहना है कि 2023 का जो ये साल है इसमें 50% संभावना है कि यह ईयर अल नीनो ईयर हो सकता है। अल नीनो ईयर जो है वह हर 3 से 5 साल में आता है। वैसे सामान्य ईयर रहता है तो मौसम अच्छा होता है, और अल नीनो ईयर जो हुआ वो मानसून के लिए, यह जो मानसून के लिए सही नहीं होता है, ठीक है। और इस बार इसकी संभावना है कि 2023 अल नीनो ईयर हो जाए। तो एक चीज़ें आप ये समझ गए। उसके बाद हम और क्या कर रहे हैं, वनों की कटाई कर रहे हैं, इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप करने के लिए, आवास बनाने के लिए, इंडस्ट्री खड़ी करने के लिए, रोड बनाने के लिए, इन सब चीज़ों की हम वनों की अंधाधुंध कटाई कर रहे हैं। औद्योगिक प्रदूषण हो रहा है, औद्योगिक प्रदूषण होगा तो CO2 की मात्रा जो है यह बढ़ती चली जाएगी हमारे एनवायरनमेंट में। इन सब कारणों की वजह से हीट वेव आने की संभावना बढ़ेगी। भारत में अधिक हीट वेव अनुभव करने के कारण हैं। तो एक तो कारण तो देखिए, जैसे भारत में भी औद्योगिक प्रदूषण हो रहा है, वनों की कटाई यहाँ हो रही है, अल नीनो का प्रभाव भारत में तो पड़ेगा ही, क्लाइमेट चेंज हो रहा है मानव गतिविधियों की वजह से, ग्लोबल वार्मिंग बढ़ ही रहा है, ग्रीन हाउस गैस का उत्सर्जन हम तो कर ही रहे हैं, तो ये सब चीज़ें तो हम भी कर रहे हैं। दूसरी चीज़, शहरी क्षेत्रों में पक्की और कंक्रीट सड़कों का बढ़ा हुआ प्रभाव। अगर आपको ये उदाहरण देखना है ना तो आप दिल्ली के बगल में एनसीआर जो है नोएडा, वहाँ कभी जाइए, नोएडा में आपको बड़ी-बड़ी बिल्डिंगें देखने को मिलेगी, एक जंगल जैसा नजर आएगा, और जंगल क्या, कंक्रीट जंगल, हर जगह आपको जो है पक्की सड़कें, कंक्रीट, हमने कहीं ज़मीन छोड़ा ही नहीं। इस कंडीशन में जो है स्थिति तो खराब होगी ही। दूसरी बात, वृक्षों के आवरण कमी, मतलब लगातार कटाई जो, जैसे कि मैंने यहाँ चर्चा किया कि वनों की लगातार कटाई हो रही है, इसका प्रभाव जो है जलवायु पर पड़ रहा है और फाइनली हीट वेव हो रहा है। हीट वेव के क्या-क्या प्रभाव हो सकते हैं, अब हम इस पर जरा डिटेल से बात कर लेते हैं। पहली स्थिति तो यह है कि यदि हीट वेव आता है तो जल स्तर का क्रमिक ह्रास होगा, यानी कि ग्राउंड वाटर जो होता है उसका लेयर नीचे जाता जाएगा, तो पानी की समस्या हो जाएगी, पानी की किल्लत हो जाएगी। आप तो वैसे भी समझ रहे हैं हम लोग कि कहा जा रहा है कि थर्ड वर्ल्ड वार जो होगा वो पानी के वजह से होगा, और इस तरह की चीज़ें अगर होगी, हीट वेव की स्थिति होगी, तब तो यह समस्या, जल की जो समस्या है, और विकराल होती जाएगी। सूखे से प्रभावित नदियों के द्वारा कृषि और ऊर्जा सुरक्षा दोनों ही प्रभावित होंगे। यहाँ दो चीज़ें समझ लीजिए, दो वर्ड है, एक है एग्रीकल्चर और दूसरा है ऊर्जा सुरक्षा। दोनों ही चीज़ों पे हम जरा डिटेल से बात कर लेते हैं क्योंकि यह समझना आपके लिए ज़रूरी है। यहाँ ऊर्जा सुरक्षा की बात की जा रही है, यानी कि गर्मी अगर बढ़ जाएगी तो यहाँ पर क्या होगा, देखिए गर्मी अगर बढ़ जाती है तो ऊर्जा मांग बढ़ जाएगी, है ना।
ऊर्जा की जो मांग है उसमें वृद्धि आ जाएगी, यानी कि अलग बिजली की मांग वो बढ़ेगी। बिजली की मांग बढ़ने की जो संभावना है, जो बताया गया है, वह है कि इस साल भारत में 20 से 30 प्रतिशत तक बिजली की मांग बढ़ जाएगी। अब इतनी बिजली कहाँ से आएगी? एक ही तरीका होता है कि बिजली की कटौती की जाए, ठीक है। अब बिजली की कटौती अगर करते हैं आप, तो आप जो कार में एसी लगा के चलते हैं, घरों में एसी रखते हैं, पंखा चलाते हैं, फ्रिज रखते हैं, इन सबों पर समस्या उत्पन्न होने वाला है। यानी कि हम तरस जाएंगे। अगर यह स्थिति हुआ तो हम तरस जाएंगे। ऐसे ऐसे पंखा हाथ से जो झेलते हैं ना पंखा, वही करते रहना पड़ेगा। यह स्थिति इतनी खराब होने वाली है और इस बार उम्मीद की जा रही है कि यह स्थिति मार्च से ही शुरू हो जाएगा। इसीलिए हमारे लिए डरने की और भी ज़रूरत है। यहाँ समझ लीजिए, कृषि के लिए अब जरा बात कर लेते हैं कि कृषि को यहाँ समझाता हूँ मैं। कृषि के लिए क्या समस्या हो सकती है। देखिए, इसका सीधा सीधा प्रभाव यदि अगर मार्च में गर्मी इतनी बढ़ जाती है, जैसा कि फरवरी में ही गर्मी बहुत बढ़ा, मार्च में भी यह सिचुएशन रहता है और शुरुआती पंद्रह दिनों में रहता है, तो ये गेहूं के फसल का समय है। अब गर्मी अगर तेज़ी से इतना बढ़ेगा तो गेहूं की फसल जो है जल्दी पक जाएगी। यहाँ आप चाहें तो इस चीज़ों को नोट कर सकते हैं, क्योंकि जो खाद्य सुरक्षा की बात हम करते हैं उसके लिए स्थिति खराब हो जाएगी, खाद्यान्न संकट की स्थिति उत्पन्न होगी। तो गेहूं की फसल क्या होगी, पक जाएगी जल्दी। मान लीजिए गेहूं के दाने जो है जल्दी पकेंगे। गेहूं के दाने जल्दी पक जाने से आप कहेंगे तो अच्छा है ना, जल्दी से गेहूं तैयार हो जाएगा सर, बढ़िया से खाएंगे, एकदम आ जाएगा। और जो मार्केट में जब आएगा तो उसका प्राइस भी कम हो जाएगा। बहुत तरह के इकोनॉमी का फिलोसफिकल सोच आप जोड़ेंगे, लेकिन यहाँ स्थिति कुछ अलग होगा। यदि गेहूं जल्दी पक जाता है, ध्यान रखिए किसी भी चीज़ का एक टाइम पीरियड होता है, सब चीज़ समय से करे तभी तो अच्छा होता है ना। तो गेहूं यदि पक गया मान लीजिए जल्दी, तो यहाँ पर स्थिति होगी कि इसमें प्रोटीन की कमी हो जाएगी, ठीक है। तो आप जब खाएंगे गेहूं को तो आपके शरीर के लिए, स्वास्थ्य के लिए वह बहुत लाभदायक नहीं हो जाएगा, ठीक है। तो एक चीज़ तो यह हो गया कि वहाँ प्रोटीन की कमी होगी। दूसरा, गेहूं के दाना का जो वजन होता है ना, मान लीजिए वह वजन, जैसे कि किसान जब बेचते हैं दाना को तो उनको अधिक उपज होती है और उसका वजन अच्छा खासा होता है तो प्राइस अच्छा मिलता है। तो गेहूं के जो दाना का वजन है वह कम हो जाएगा। साथ ही उत्पादकता, गर्मी बढ़ेगी तो उत्पादकता पर प्रभाव पड़ेगा और उत्पादकता गिरेगी। कितना गिर सकती है उत्पादकता? उम्मीद की जा रही है कि 20 से 30 प्रतिशत तक गेहूं की उत्पादकता गिर सकती है। अब ये हमारे लिए बहुत ही समस्या का कारण होगा। तो ये दो चीजें तो आप समझ गए। अत्यधिक तापमान और परिणाम स्वरूप उत्पन्न वायुमंडलीय स्थितियां लोगों के स्वास्थ्य पर प्रतिकूल प्रभाव डालेगी, यानी कि आपको चक्कर आएगा, जी मिचलाएगा, आपके स्वास्थ्य के पर बहुत बुरी तरह की स्थिति हो सकती है, लू लगने की संभावना है और स्थिति इतनी खराब हो सकती है कि व्यक्ति की मृत्यु तक भी हो सकती है। यहाँ दो तीन आंकड़े मैं आपको बताता हूँ ताकि आप इस चीज़ों को और डिटेल से समझ सकें इसकी परिस्थिति को। दो तीन आंकड़ों में आपको सबसे पहले मैं इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन की बात करता हूँ। इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन ने एक बात कही है कि इस तरह से अगर गर्मी बढ़ते जाती है, हीट वेव आ जाता है, तो विश्व भर में जो नौकरी खत्म होने की समस्या उत्पन्न होगी और पूरे वैश्विक स्तर पर आठ करोड़ नौकरी जा सकती है। आठ करोड़ लोग बेरोजगार हो सकते हैं। भारत को लेकर के भी आंकड़ा दिया गया है और भारत के लिए कहा गया है, इंडिया के संदर्भ में यहाँ समझ लीजिए कि लगभग तीन दशमलव पाँच करोड़ लोगों की नौकरी जा सकती है। ये छोटा मोटा आंकड़ा नहीं है। अगर इस तरह की स्थिति हो जाएगी तो भारतीय अर्थव्यवस्था के हिसाब से अभी सोच लीजिए, बेरोजगारी दर वैसे भी हमारे यहाँ की बहुत ज़्यादा है और यह स्थिति हीट वेव की आती है तो साढ़े तीन करोड़ लोगों की नौकरी जाएगी और विश्व भर में आठ करोड़ लोगों की नौकरी जाएगी, तो बेरोजगारी बहुत बढ़ गई। बेरोजगारी जब बढ़ती है तो क्राइम बढ़ जाता है समाज में, तो ये सारा चीज़ जो है फिर जुड़ जाएगा एक दूसरे से, तो इसको समझ लीजिए अच्छे से। दूसरी बात जो है यहाँ पर पर्यटन को लेकर के जरा बात कीजिए। जब गर्मी बढ़ जाती है तो लोग क्या करते हैं, हिल स्टेशन पे चले जाते हैं। यदि आप शिमला का, कुल्लू मनाली का हालिया टेम्परेचर देखेंगे, फरवरी के महीना का कह रहा हूँ, यदि आप देखेंगे तो शिमला में भी टेम्परेचर जो है तकरीबन 30 डिग्री सेल्सियस के आसपास था। यह पहाड़ी इलाका है और मैंने आपको बताया था कि आईएमडी कह रही है कि पहाड़ी इलाका में टेम्परेचर 30 डिग्री सेल्सियस के आसपास है, यहाँ पहुँच गई तो हीट वेव घोषित कर दिया जाता है। तो फरवरी में ये हालत था कि शिमला का टेम्परेचर 30 डिग्री सेल्सियस था। तो इससे क्या होगा? आप कहेंगे जी शिमला में है तो सर जी यहाँ पर पर्यटन पर इसका बहुत बुरा प्रभाव पड़ेगा, पूरा पर्यटन इंडस्ट्री जो है वह चौपट हो जाएगी और पहाड़ी इलाके के लोगों का जो जीवन यापन होता है वह पर्यटन पर ही निर्भर होता है। तो इन सब चीज़ों की समस्या उत्पन्न होगी। साथ ही बादल निर्माण में बाधा पहुंचेगा और बादल निर्माण नहीं अगर होता है तो बारिश नहीं होगी, बारिश नहीं होगी तो अल नीनो ईयर तो वैसे भी ये घोषित किया जा रहा है और फिर उस अल नीनो ईयर की संभावना भी और बढ़ जाएगी। और भारतीय कृषि जो है वो मानसून पर निर्भर है और बादल यदि नहीं बना, बारिश नहीं हुई, मानसून में देरी हुई तो जरा समझ लीजिए कि आगे की कृषि हमारी कैसे चलेगी, भुखमरी की स्थिति उत्पन्न हो सकती है और साथ ही इन्फ्लेशन जो है वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा, महंगाई बढ़ जाएगी, मुद्रास्फीति, इस सब चीज़ों से समस्या हो सकता है। साथ ही एक चीज़ आप और जानते होंगे कि जब भी गर्मी बहुत बढ़ता है तो जंगलों में, वनों में, वनों में आग लगने की संभावना भी बढ़ जाती है। तो पारिस्थितिकी के लिए भी ये समस्या उत्पन्न होता है। जो जंगली जीव होते हैं उनका आवास नष्ट हो जाता है, वह उसमें क्षति उनको भी पहुंचती है, उनकी भी मृत्यु हो जाती है। तो यह सब समस्या भी इससे देखने को मिलता है। अब तो ये सब हम देख लिए प्रभाव, लेकिन इससे बचाव के क्या तरीके हो सकते हैं? वही सारी तरीके जिस पर लगातार बातें की जाती रही है कि ग्लोबल वार्मिंग से बचिए, ग्रीन हाउस गैसेस को कम उत्सर्जित कीजिए, पेरिस समझौता जो हुआ था, तो पेरिस समझौता को सही से लागू कीजिए। जिस जिस देश की जितनी जिम्मेदारी दी गई है उन सब जिम्मेदारी को सही से निभाएं और साथ ही सबसे ज़रूरी जो है CO2, इसके उत्सर्जन को जितना हो सके कम करें और इसके लिए नवीकरणीय ऊर्जा पे ध्यान देना पड़ेगा। नवीकरणीय ऊर्जा, वैकल्पिक ऊर्जा की बात की जा रही है, सोलर एनर्जी हो गया, विंड एनर्जी हो गया, इन सब चीज़ों पर ध्यान दे, तब जाकर के कहीं इस स्थिति से हम निपट पाएंगे। लेकिन जो स्थिति देखने को मिल रही है उससे तो यही संभावना है फरवरी के महीने को देखते हुए कि मार्च, अप्रैल, मई, जून सब का महीना हमारे लिए बहुत मुसीबत खड़ी कर सकता है। तो इस वीडियो में इतना ही। मैं उम्मीद करता हूं कि जितने भी टॉपिक पे मैंने चर्चा किया है वह आपके पठन पाठन को समृद्ध करने में सहायक सिद्ध होगा। जल्दी हम दूसरे टॉपिक के साथ मिलेंगे। यदि आपका कुछ सुझाव हो, कुछ भी आप कहना चाहते हो तो कमेंट बॉक्स में आपका स्वागत है। अपना ख्याल रखिए। Thank you.